हेलो गाइस तो सभागत करता हूं मैं आप सभी कहने स्भी व्लोग में तो आज का यह जो व्लोग है यह इसमें मैं अलोए जो वील जो है वो पेंट करवाने जा रहा हूं और इसमें आपको नए टेर डालते हुए देखाऊंगा मैं अगर आपको इस वीडियो में कोई भी पार्ट अच्छा लगा और लाइक शेयर सब्सक्राइब चरू कर देना अगर आपने इससे पहले वाले पार्ट नहीं देखे इस स्कूटी की कंडिशन ऐसी थी और ऐसी हो गई है अगर आपने वोवले पार्ट नहीं देखे तो नीचे देखे लिंक है या फिर मेरे चैनल पर जाना आपको उसकी वीडियो मिल जाएगी तो आई ये इस वीडियो को चालो पर तो सबसे पहले इसके दोनों वील्स जो है वह उतार लेते हैं जल्दी अल्दी मेरा भाई टैर खोल रहा है और इसके बाद देखते हैं पहले इसको प बड़िया हो जाएगी तो इससे पहले वाली वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल पर जाना तो भाई अब जा रहा है इसको पेंट करवाने है एक टैर खोले अभी दूसरा खुलेगा आज शाकिर बड़ा गंदा टाइड करता है यार ले लोग गार गिरामत दीव आगे समर्कार टूट जाएगा आज अज़ा रगदे रगदे कोई दिक्कत में आज़ा कोई दिक्कत में टेडा करूगा यार इसका ये रूचन बाना पड़ेगा तुमारे बढ़ेगा तुमा ये बाहर को हल्का तेडा करूगा यार ये तभी पड़िया गिरी वी आड़ी है अज़े यार टेरी नहीं कन ली तेना गय फैनेश के अंदर अशी निकल जागा इसरा दिखातां में दुहारे को इन देखो अब वो रड़ देखो जना चपकी पड़ी है इसको हल्का बाहर अब दिये दे के आते चल अब पाना को ने ले जाओं ले जाओं अब बस इसके अलोई पेंट होने चल भाई ऐसे ऐसे उठवा दूगे शोपकर ये प्रोफ पर साफ कर दी किसके करें ना इसके साफ करें हैं तो यह वड़ ट्यर उता रहे और अंदर से देख सकते हैं कितना जंग लग रहे का अब इसकी बफरिंग होगी जो अंदर से है क्योंकि Board थे और च्यूब डर्यूब हो Azамен हम नें ट्यूब्ल वराने तो इसकी पहले बफरिंग अच्छे से साफ होगा तो एक जो वील है वो तो अंदर से थोड़ा साफ निकला है दूसरा वाला जो है वो रस्टिंग वगएरा ज्यादा आ रखी है नेकिन साफ तो दो नहीं करेंगे और अगर साफ नहीं करेंगे तो उसमें एर वगएरा रुकने के चांसे का मुद्ध में दिक्कत आती है तो यह जो है उसकी साइडे बिल्कुल कर रहे हैं ताकि कोई दिक्कत ना है और सफाई भी लगे थोड़ी तो उसके बाद हम चलेंगे बफरिंग करने तो देख सकते हैं कितनी रस्टिंग आ रहा कि अभी यह पूरा साफ हो जाएगा तो आपको यह पूरी खतम हो ज करती है मशीन से और यह बिल्कुल स्मूध हो जाता है मतलब करेंडर टाइप में करते हैं और देख सकते हैं इतना फरक आ जाता है यह पूरी रस्टिंग पूरे में थी निकिन साइडों में क्लियर हो गया बीच-बीच से रह गया अब 20 से होएगी और उसके बाद यह जो ज रही है यह टेर्स उयट का लेकर आया होंगा और दूसरा टेर हमने लिए अपना पोलो company का और यह दुकान है हरीनगर में जनकपुरी जेल रोड वाली रोड पर यहां से हमने टेर लिए है और यह पिछला है और यह अगला पोलो का और यह भी बड़ी आ है यह यह दो काड् तो बाई एक टेर हमने पोलो का लिया है और एक टेर हमने सीड का लिया है दोनों पड़े है अब बस अलोई का वेट है अगला टेर मेरा पोलो का पिछला सेड का अब यह डलवाएंगे सुबह से करा होता तो मया आजाता तो भाई सुबह से इनको पेंट के लिए दिया पर इन्होंने अभी तक निकरा अब जाके पेंट करवा रहा हूं में जबडस्ती और देख सकते हैं मैं ब्लैक में करवा रहा हूं ऐसे सिल्वर में होते हैं पर हम लवर है तो ब्लैक में करवाएंगे कि पूरी स्कूरी शिद्ट से तियार हो रही है तो ब्लैक भी अच्छा लगे ब्लैक लगें और एंब ऐने का करवारे थे पर ब्लैक में ज़्यादा लुक आएगी तो इसलिए ब्लैक करवार हूं मैं एक्चुली यह ना गाड़ियों के काम करते तो बाइक का पकड़ते नहीं है तो इनके पर टाइम इन हो था तो इस वज़े से मैं बड़ी जबर्दस्ति करवार हूं इनसे तो मतलब ट टाइम हो रहा है आठ बज़े के असपास और अब जाके सूखे हैं अब इसको फटाफटे टेयर डालते इसमें और यह विली अपनी वह क्या करते हैं टूबलेस नलकी है यह लगेगी अपनी अक्टिवा में मर्पी आप देख सकते हैं एक स्वास्ट सिर्वें और और यह न बाइक करते जो है रात हो चुकी है अब पिटिंग करनी है अब अगला टेर भाई लेगे जा रहे हैं बाइक करते हैं ओाक करते हैं गिल्याओ आप में होगे खर इसलेक य्ट अबलेस बाइक करते हैं कर दिलिड़कित यार्चण निर्गार्छ। दो जो लझातों तो हंट से पांट रैसक वे जनDOखरॉ जो लंग कर सांटतर दो रिए। पर लगे जिएरे से से उगे। भार पार झार प्सक्तोный पार से प्र सुर्ष धर्ष निए। प्र संवे हाई लंग झां फ्सकाम ङ्वार एंडर यग woke तो भाई अपनी स्पूटी रेडी हो चुकी है टाइटो डिल चुकी है देख सकते हैं आप किती प्यारी ग्रीप आ रही है और मैं मिलता हूं आपको इसकी नेक्स्ट लोग में तब तक लिए बाए और चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर देना और प्यारा से इस चैनल पर और मैं मिलता हूं आपको नेक्स्ट वीडियो में और पुराने पार्टन देखें तो जाके देखें